आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मार्केट की तरह Schezwan Sauce घर में कैसे तैयार करें, बहुत कम खर्च में, घर के पड़े मटेरियल से। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। Schezwan Sauce बनाने के लिए हमें चाहिए होंगी मिर्चें, जो हमारे पास नॉर्मल घर में मिर्चें रहती हैं ना, हम उसी से ही बनाएंगे। और आपके पास अगर जो है कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कश्मीरी लाल मिर्च जो रेड चिली पाउडर आता है ना, मार्केट में आसानी से मिल जाता है, उसका इस्तेमाल इसमें करेंगे। तो चलिए बताते हैं मैंने क्या किया है। इसमें 100 ग्राम लाल मिर्ची हमने बॉयल कर ली है और इसे देखिए ठंडा कर लिया है। अगर आपको तीखा कम पसंद हो तो इसकी मिर्ची झाड़ के जो बीज होता है ना, वो झाड़ लीजिए और इसका पानी उबाल के अलग कर दी ताकि तीखापन कम हो जाएगा। साथ ही हमने इसमें लिया है 50 ग्राम करीब लहसुन, इसको हमने छील लिया है और 1 इंच की अदरक ली है। इन सबको हमें ग्राइंड करना है, इसका पानी अलग कर देना है। तो हमें क्या करना है, एक मिक्सी का जार लेना है जिसे हमें इसमें पीसना है और ये सारी मिर्ची भी इसी में शामिल कर देंगे। लहसुन, अदरक और मिर्ची हमने इसमें पीस ली है, पीस लेंगे। और इसी के साथ ये हमें हरे धनिया की डंठल चाहिए होंगी, धनिया की पत्ती ना हो एक आध हो तो कोई बात नहीं। और अब हमें क्या करना है, इसमें कश्मीरी लाल मिर्च 1 टीस्पून है, ये भी इसमें शामिल कर देते हैं। अब इसको हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। चटनी का देखिए बारीक हमने पेस्ट बना लिया है, एकदम स्मूथ इसी तरह बनाइएगा। गैस ऑन करके हमने कढ़ाई चढ़ा दी और इसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छा हमें गर्म नहीं करना है क्योंकि हमें ज़्यादा गर्म में डालेंगे ना तो इसका मिर्ची का तीखापन उड़ेगा। तो अब हमें क्या करना है, हम इसे इसे शामिल कर देते हैं और इसको अब हम इसको पकाएंगे। देखिए चटनी हमारी पकने लगी है। इसमें 50 ग्राम ऑयल हमने डाला था और इसी के साथ हम इसमें शामिल करेंगे ये दालचीनी का पाउडर है। अगर आपके पास पाउडर ना हो तो जिस टाइम हमने ऑयल डाला था ना, उसी टाइम आप एक जो है लकड़ी जो है डाल दी सिनेमिक स्टिक और उसको जो फ्लेवर आ जाएगा, बाद में निकाल दीजिएगा। तो इसका फ्लेवर इसमें दालचीनी का पाउडर का ना बहुत अच्छा निकल कर आता है। साथ में इसमें डालेंगे ये 1 टीस्पून हमने साइट्रिक एसिड लिया है। इसे लेमन जो है सूखा होता है या टाटरी भी बोलते हैं, ये एक ही चीज़ है, ये हम इसमें शामिल करें। इसमें खट्टापन होता है ना, ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसमें लेमन जूस डाल सकते हैं। एक लेमन जूस हमने निकाला है, आप इसकी जगह 2 डाल दीजिएगा। तो ये एक फ्रेश लेमन जूस है, ये इसमें शामिल कर देते हैं। और इसी के साथ हम इसमें शामिल करेंगे नमक। नमक हमने ये 1 टीस्पून लिया है, ये वाइट सॉल्ट जो डेली यूज़ करते वही है। अगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। और इसमें डालेंगे थोड़ा जाएगा सिरका, सिरका 1 टीस्पून, ये देखिए सिरका है। सिरका आपके पास जो भी हो वो शामिल करिएगा। और इसमें शामिल करेंगे 1 टीस्पून, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे soya sauce, ये 1 टीस्पून है, ज़्यादा ना शामिल करिएगा वरना आपका सॉस काला पड़ जाएगा। तो बस इसे थोड़ा सा कलर अच्छा आएगा ना, इसलिए डालना है। अब इसे हमें इसे अच्छे से पकाना है।
तो सॉस हमारा पक रहा है, इसी के साथ हमें टोमेटो केचप डाल देना है, एक कटोरी छोटी सी, ये देखिए करीब होगा फोर टी स्पून के करीब है। अगर आपके पास ये सॉस ना हो तो आप क्या करें, फ्रेश जो है टमाटर होता है ना, उसकी प्यूरी बना लीजिए मिक्सी जार में, वो शामिल कर दीजिए। तो अब इसको हमें पकाना है करीब दस मिनट। तो सॉस हमारा पक रहा है तो अब हमें क्या करना है, ये वन टीस्पून हमें लेना है कॉर्न स्टार्च। ये जो है इसको इस तरह क्या करना है, इसको पानी में घोल लेना है, इसको लास्ट में इस्तेमाल करेंगे जब तक घोल लेते हैं। तो सॉस हमारा थोड़ा थिक है तो इसमें हम पानी शामिल कर देते हैं। मिर्ची वाला पानी हमने अलग कर दिया था ताकि तीखापन कम रहे। ये सादा नॉर्मल पानी है ना, ये एक कप हम डाल देते हैं। अब ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा, अब थोड़ा पकेगा तब ठीक होगा, इसलिए इसमें पानी शामिल कर दीजिए। सॉस हमारा अच्छे से पक रहा है। सॉस देखिए मेरा पक रहा है। इस टाइम पे हमें क्या करना है, तो हमने कॉर्न स्टार्च घोला है ना, इसे थोड़ा थोड़ा डालेंगे, इकट्ठा से मत डालिएगा वरना इसमें लम्स पड़ जाएंगे, तब हमारा सॉस ख़राब हो जाएगा। बस थोड़ा थोड़ा डालते रहिए और चलाते रहिए। इस तरह से हमारा सॉस जो है थिक भी हो जाएगा और लम्स भी नहीं पड़ेंगे। तो कॉर्न स्टार्च डालने के बाद इसका कच्चापन निकल जाए, इसको थोड़ी देर हमें और पकाना। देखिए थिकनेस थोड़ी सी हो गई है, बस हमें बहुत थिक नहीं चाहिए क्योंकि पकने जो ये ठंडा होगा ना थोड़ा और जम जाएगा, तो ज़्यादा थिक नहीं चाहिए हमें। थोड़ी देर इसको पका लेते हैं, उसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। पाँच मिनट हमने और पका लिया, अब गैस की फ्लेम बंद कर रहे हैं। अब हम निकाल के आपको दिखाते हैं, देखिए इसकी थिकनेस कितनी अच्छी है। तो लीजिए हमारा घर में बहुत ढेर सारा शेजवान सॉस बनकर तैयार है। इसी तरह आप भी ट्राई कीजिएगा और अगर हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली न्यू न्यू रेसिपी की वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो फिर मिलेंगे ऐसी न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।